दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, वैक्सीन लगाने में बिहार बना देश का नंबर वन राज्य। एक दिन में छह लाख बासठ हजार पाँच सौ सात लोगों का हुआ टीकाकरण, सरकार ने किया दावा, यह संख्या सभी राज्यों से ज्यादा। जी हां, बिहार सरकार ने दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा टीका देने का रिकॉर्ड बिहार ने बनाया है। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि बिहार जहां संक्रमण दर में देश में सबसे नीचे है, वहीं एक दिन में सर्वाधिक टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। स्वास्थ्य विभाग टीकाकरण तेज गति से कर रहा है। स्वास्थ्य विभाग की यह बड़ी उपलब्धि है कि 24 घंटे में रिकॉर्ड छह लाख बासठ हजार पाँच सौ सात लोगों को टीका देकर सभी राज्यों से आगे रहा। अगली बड़ी खबर, मगध यूनिवर्सिटी ने शुरू की पीजी में एडमिशन की प्रक्रिया, 30 जून तक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर कर सकते हैं आवेदन। जी हाँ, कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर के कमजोर पड़ रहे कदम के साथ ही मगध यूनिवर्सिटी बोधगया ने पीजी में एडमिशन लेने के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस बाबत यूनिवर्सिटी की ओर से विधिवत नोटिस जारी किया गया है। एडमिशन के लिए फॉर्म को भरे जाने की प्रक्रिया कल से शुरू हो गई है। विद्यार्थी 30 जून तक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आवेदन जमा कर सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि वोकेशनल व प्रोफेशनल कोर्स में नामांकन के लिए छात्र 25 जून तक आवेदन जमा कर सकते हैं। यह प्रक्रिया ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों में उपलब्ध है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब बाढ़ का संकट, भारी बारिश के कारण चंपारण और मिथिलांचल में हालात बिगड़े। जी हां, कोरोना की दूसरी लहर थमने के बाद बिहार में अब बाढ़ का संकट गहरा गया है। नेपाल और बिहार में पिछले 48 घंटे से हो रही भारी बारिश की वजह से सुबह में हालात बिगड़ गए हैं। चंपारण और मिथिलांचल के इलाकों में बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। नेपाल से आने वाले नदियों में चंपारण में अभी से तबाही मचाना शुरू कर दी है। बाढ़ की वजह से पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, मधुबनी, बेगूसराय और खगड़िया जिले में लोग प्रभावित हो रहे हैं। दूसरी तरफ पिछले तीन दिनों से उत्तर बिहार में जारी है बारिश का कहर, कई इलाकों में छाया बाढ़ का खतरा, नदियों का बढ़ा जलस्तर। जी हां, पिछले तीन दिनों से उत्तर बिहार में बारिश का कहर जारी है। इसके कारण बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। मिथिलांचल के कमला बलान, जीवाच और कोसी में पानी काफी तेजी से बढ़ रहा है। वहीं वाल्मीकि बराज से गुरुवार सुबह फिर से पानी छोड़ा गया है। गुरुवार को दो लाख अस्सी हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। दूसरी ओर मोतिहारी जिले के सुगौली और अरेराज में बाढ़ तबाही मचाने लगा है। तो वहीं गोपालगंज में गंडक नदी लाल निशान से 177 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। आपको बता दें कि बिहार में नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है, जिससे कई अन्य गांवों में पानी प्रवेश करने की संभावना बढ़ गई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बारिश का कहर, पटना सहित ग्यारह जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी, जाने आपके जिले में कैसा रहेगा मौसम। जी हां, बिहार में सभी जिलों में बारिश से नदियों का जलस्तर बढ़ना शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने अगले तीन दिन तक राज्य के ग्यारह जिलों के लिए भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। तेरह जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट और अन्य के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही लोगों को खुले स्थान, मैदान, आम और लीची के बागानों में नहीं रहने की अपील की जारी की है। यहाँ पर बिजली गिरने की आशंका है। रेड अलर्ट वाले जिलों में उत्तर पश्चिम बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज के अलावा दक्षिण मध्य बिहार के पटना, गया, नालंदा, नवादा, बेगूसराय और लखीसराय शामिल है। यहाँ मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ अत्यधिक बारिश की आशंका है। इस वजह से लोगों से घर से कम निकलने की अपील की गई है। वहीं दूसरी तरफ मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिम बिहार और दक्षिण पूर्व बिहार के जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया में सचेत रहने की हिदायत दी गई है। अगली बड़ी खबर, पशुपति पारस बने एलजेपी के नए अध्यक्ष, राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने लगाई मुहर, नहीं पहुंचे प्रिंस राज। चिराग पासवान को बेदखल कर चाचा पशुपति कुमार पारस लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। गुरुवार को बुलाई गई राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में उनके निर्वाचन पर मुहर लगा दी गई है। पूर्व सांसद सूरजभान सिंह के निजी आवास पर बैठक का आयोजन हुआ। इससे पहले पशुपति पारस ने अध्यक्ष पद के लिए अपना नामांकन दाखिल किया। उनके साथ चंदन, वीणा और केसर जैसे नेता नजर आए, लेकिन प्रिंस राज नहीं पहुंचे। तीन बजे तक किसी अन्य का नामांकन नहीं होने से पशुपति पारस अध्यक्ष बनाए गए। दूसरी तरफ एलजेपी अध्यक्ष बने पशुपति पारस बोले, भतीजा तानाशाह हो जाए तो चाचा क्या करेगा। जी हां, एलजेपी का अध्यक्ष बनने के बाद पशुपति पारस ने पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में भतीजे चिराग पासवान पर जोरदार हमला बोला। पूर्व सांसद सूरजभान के आवास पर हुई बैठक में अध्यक्ष चुने जाने के बाद पारस पार्टी कार्यालय पहुंचे, जहां उनका भव्य स्वागत किया गया। पार्टी में प्रजातंत्र के सवाल पर खींचते हुए पारस ने कहा कि भतीजा तानाशाह हो जाए तो चाचा क्या करेगा, यह प्रजातंत्र है, कोई आजीवन अध्यक्ष नहीं रह सकता है। साथ ही पारस ने अपने निर्वाचन को लेकर बात करते हुए कहा कि पार्टी में उनका कोई विरोध नहीं है, अगर ऐसा होता तो वह निर्विरोध अध्यक्ष निर्वाचित नहीं होते। बिहार में दम तोड़ने लगा है कोरोना, पिछले 24 घंटे में मिले मात्र तीन सौ पचासी नए मरीज। जी हां, बिहार में कोरोना अब दम तोड़ने लगा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के मात्र तीन सौ पचासी नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में कुल एक्टिव केसों की संख्या घटकर अड़तीस।
सौ तीन तक पहुंच गया है। सबसे ज्यादा राजधानी पटना में नए मरीज मिले हैं। कुल 40 नए केस पिछले 24 घंटे में राजधानी पटना से मिले हैं। वहीं दूसरे स्थान पर पूर्णिया रहा। पूर्णिया में कुल 35 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। बिहार में कोरोना रिकवरी दर काफी ज्यादा हो गया है। रिकवरी दर की अपेक्षा संक्रमण दर में काफी कमी आई है, जिसके परिणाम स्वरूप लगातार कोरोना का ग्राफ गिरता जा रहा है। अगली बड़ी खबर, होम डिलीवरी वाले कर्मचारियों के लिए विशेष कोरोना टीकाकरण शिविर, प्रमंडलीय आयुक्त ने जारी किए निर्देश। जी हां, विभिन्न प्रकार के सामानों की होम डिलीवरी करने वाले सभी कंपनियों, प्रतिष्ठानों के कर्मियों का विशेष शिविर के माध्यम से कोरोना बचाव पर टीकाकरण किया जाएगा। प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि Amazon, Flipkart, Myntra, Domino's, Zomato, Swiggy, courier service आदि कंपनी के कर्मियों के लिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन शिविर लगाया जाएगा। उन्होंने वैक्सीनेशन की व्यवस्था कराए जाने के लिए जिला पदाधिकारी को निर्देश दिया है। प्रमंडलीय आयुक्त ने बताया कि कोरोना काल में होम डिलीवरी का प्रचलन बढ़ा है। डिलीवरी करने वाले कर्मी विभिन्न स्थानों, घरों एवं कार्यालय जाते हैं, जिसके लिए यह निर्णय लिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन के लिए आधार कार्ड, राशन कार्ड और डीएल के साथ आठ प्रमाण पत्र को मिली मंजूरी। जी हां, कोरोना वैक्सीनेशन के लिए अब लोगों को नई सुविधा दी गई है। स्वास्थ्य विभाग ने केवल आधार कार्ड के आधार पर टीका लेने की बाध्यता दूर कर फोटो युक्त अन्य आठ प्रमाण पत्र को भी मंजूरी दी है। इसमें अब आधार कार्ड नहीं रहने वाले लाभुकों को टीका लेने में कोई परेशानी नहीं होगी। मिली जानकारी के अनुसार कोरोना टीकाकरण अभियान को गति देने एवं अधिक से अधिक लोगों को टीका लगाने के लिए सरकार ने पूर्व के आदेश में यह संशोधन किया है। दूसरी ओर अब नए दिशा निर्देश के अनुसार विदेश जाने वाले लोगों को 28 दिन के बाद ही कोविशील्ड की दूसरी डोज दी जा सकेगी, जबकि कोविशील्ड की दूसरी डोज के लिए फिलहाल 12 से 16 सप्ताह के बीच देने का निर्देश है। आपको बता दें कि टीकाकरण के लिए आधार कार्ड के अलावे लाभुक अपना ration card, voter ID, driving licence, PAN card, passport, pension passbook, NPR smart card तथा दिव्यांगता प्रमाण पत्र की मदद ले सकते हैं। सरकार एवं विभाग ने इसकी अनुमति प्रदान कर दी है। बड़ी खबर, बिहार में फर्जी शिक्षकों का मामला, निगरानी जांच से छूटे तिरानवे हजार शिक्षकों की नौकरी पर संकट। जी हां, बिहार में फर्जी शिक्षकों का मामला कोई नहीं है, लेकिन अब सरकार की सख्ती के बाद ऐसे शिक्षकों का पसीना छूट रहा है। निगरानी जांच से छूटे तिरानबे हजार शिक्षकों की नौकरी पर तलवार लटक है। सरकार के आदेश के मुताबिक 17 जुलाई तक जिला के एनआईसी पोर्टल पर जो शिक्षक सभी जरूरी सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करेंगे, उनकी बहाली फर्जी मानते हुए हटा दिया जाएगा। निगरानी जांच में सर्टिफिकेट फर्जी मिलने पर नौकरी से हटाने के साथ ही वेतन की रिकवरी भी होगी।
अगली बड़ी खबर, पटना के सरकारी स्कूल को खोलने का आदेश जिला शिक्षा पदाधिकारी ने आदेश जारी किया। जी हाँ, जिला शिक्षा पदाधिकारी ने पटना के सभी स्कूल को खोलने का आदेश जारी किया है। पचास फीसदी शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों की उपस्थिति के साथ ही स्कूल को खोला जाएगा। हालांकि स्कूल में बच्चे नहीं आएंगे, वे घर से ही ऑनलाइन पढ़ाई करेंगे। पटना डीओ की तरफ से यह निर्देश जारी किया गया है। इस दौरान शिक्षक और छात्रों के अभिभावकों का टीकाकरण, छात्रों को मिलने वाले मिड डे मील योजना के खाद्यान्न का वितरण अभिभावकों को किया जाएगा। इसके लिए स्कूल को खोलने का आदेश दिया गया है। इस दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का भी पालन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, 19 जून से आईजीआईएमएस की ओपीडी होगी चालू, एक दिन पहले कराना होगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। हर दिन सर्जिकल में 30 और मेडिकल में 50 मरीजों का होगा इलाज। जी हाँ, 19 जून से इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि आईजीआईएमएस की ओपीडी में सामान्य मरीजों का इलाज शुरू हो जाएगा। कोरोना काल में चालू हो रही ओपीडी में ऑफलाइन व्यवस्था को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। इलाज के लिए मरीज को एक दिन पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए मोबाइल ऐप भी लॉन्च कर दिया गया है। उन्नीस जून की ओपीडी के लिए अठारह जून की सुबह से ही रजिस्ट्रेशन होगा। हर दिन ओपीडी में तीस मरीज सर्जिकल और 50 मरीज मेडिकल में देखे जाएंगे। आप गूगल प्ले स्टोर से आईजीएमएस ऐप डाउनलोड करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, आज से एम्स और सिटी के लिए पटना की सड़कों पर चलेगी इलेक्ट्रिक बसें। जी हां, बांकीपुर एम्स और बांकीपुर पटना साहिब रूट पर इलेक्ट्रिक बसें आज से दौड़ने लगेगी। वर्तमान में शहर के भीतर केवल दो रूट, बेली रोड और एयरपोर्ट रूट पर ही इलेक्ट्रिक बसें चल रही है, लेकिन अब ऐसे रूटों पर संख्या चार हो जाएगी। आपको बता दें कि इसके लिए किराया सूची जारी हो चुका है। गांधी मैदान से बांकीपुर पटना साहिब रूट पर पटना जंक्शन के लिए दस रुपये, राजेंद्र नगर के लिए बीस रुपये, धनुकी मोड़ के लिए पच्चीस रुपये, जीरो माइल के लिए तीस रुपये, टेंट सिटी के लिए पैंतीस और पटना साहिब के लिए चालीस रुपये। वहीं दूसरी ओर बांकीपुर एम्स रोड पर पटना जंक्शन के लिए दस रुपये, अनिसाबाद के लिए बीस रुपये, फुलवारी के लिए तीस रुपये और एम्स के लिए चालीस रुपया रखा गया है। और अंत की बड़ी खबर, सीबीएसई ने बारहवीं के नतीजे का फॉर्मूला बताया। दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के आधार पर मिलेंगे नंबर, रिजल्ट इकतीस जुलाई को जारी। जी हां, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड की बारहवीं के मार्कशीट तैयार करने को लेकर तेरह सदस्यीय समिति ने सुप्रीम कोर्ट में अपना रिपोर्ट सौंप दी है। सीबीएसई ने बताया कि दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के प्री बोर्ड के रिजल्ट को बारहवीं के फाइनल रिजल्ट का आधार बनाया जाएगा और नतीजे इकतीस जुलाई तक घोषित कर दिए जाएंगे। सीबीएसई ने कहा कि दसवीं के पाँच विषय में तीन विषय के सबसे अच्छे मार्क को लिया जाएगा। इस तरह ग्यारहवीं के पांच विषयों का एवरेज लिया जाएगा और बारहवीं के प्री बोर्ड एग्जाम और प्रैक्टिकल का नंबर लिया जाएगा। दसवीं के नंबर का तीस परसेंट, ग्यारहवीं के नंबर का तीस परसेंट और बारहवीं के नंबर का चालीस परसेंट के आधार पर नतीजे आएंगे। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि कोरोना संक्रमण के कम हो रहे मामले को देखते हुए बिहार सरकार को क्या फैसला लेना चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।